नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका CP Smart Classes में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में एक बुरी खबर है आप लोगों के लिए, स्पेशली उन छात्रों के लिए जो उत्तर प्रदेश में प्राथमिक शिक्षक भर्ती के माध्यम से प्राथमिक विद्यालय में शिक्षक बनना चाहते हैं, जिन्होंने डीएलएड या बीटीसी किया हुआ है। ये बुरी खबर कहाँ से आ रही है, किस तरह का बयान आया है, लिखित बयान है ये, हम आपको इस वीडियो में दिखाएंगे और वीडियो को पूरा देखिएगा। देखिए, यहाँ पे लिखा हुआ है, विधानसभा के द्वितीय सत्र 2024 के प्रथम मंगलवार हेतु निर्धारित श्री अनिल प्रधान चित्रकूट माननीय सदस्य विधानसभा द्वारा पूछे गए अतारांकित, तारांकित और अतारांकित दो तरह के प्रश्न होते हैं। प्रश्न संख्या 33 का उत्तर ये पूछा गया अनिल प्रधान के द्वारा, जो कि सदस्य है विधानसभा में। उन्होंने प्रश्न क्या पूछा, क्या बेसिक शिक्षा मंत्री बताने की कृपा करेंगे कि प्रदेश में प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों के सृजित पदों के सापेक्ष कितने पद वर्तमान में रिक्त हैं। तो इन्होंने बताया कि प्रदेश में प्राथमिक विद्यालयों में शिक्षकों के कुल स्वीकृत पद जो है चार लाख सत्रह हज़ार आठ सौ छियासठ हैं और इसमें से जो रिक्त है पचासी हज़ार एक सौ बावन पद रिक्त हैं। तीन लाख बत्तीस हज़ार सात सौ चौंतीस अध्यापक विद्यालय में कार्यरत हैं एवं इसके साथ साथ एक लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ पचास शिक्षा मित्रों को सम्मिलित करते हुए छात्र शिक्षक अनुपात लगभग बाईस अनुपात एक है। बाईस छात्र पे एक शिक्षक, इतने तो शिक्षक हैं और एक लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ पचास शिक्षा मित्र हैं, जो कि मानक के अनुसार पूर्ण है। बस यहीं से सारी चीज़ें पलट जाती हैं। सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती की बात होती है कि सत्तानवे हज़ार शिक्षक भर्ती होगी। हालांकि पदों की संख्या आप देखेंगे तो ये बहुत ज़्यादा कम नहीं है, सत्तानवे हज़ार के आसपास ही है ये। पचासी हज़ार से ज़्यादा पद खाली हैं, लेकिन भर्ती नहीं होगी क्योंकि मानक इनका पूरा हो रहा है। अगला प्रश्न है, क्या सरकार रिक्त पदों को भरने हेतु टीईटी उत्तीर्ण अभ्यर्थियों के लिए विज्ञापन जारी करने पर विचार करेगी? परिषदीय उत्तर आया है इसका, परिषदीय प्राथमिक विद्यालयों में सहायक अध्यापक के पदों की रिक्तियों निःशुल्क एवं बाल शिक्षा अधिकार अधिनियम के छात्र शिक्षक अनुपात हेतु निर्धारित मानकों के दृष्टिगत आवश्यकता अनुसार समय समय पर भर्ती की कार्रवाई की जाती है। संप्रति माननीय सर्वोच्च न्यायालय के आदेश के अनुसार बारह हज़ार चार सौ साठ वाली भर्ती जो है वो अभी गतिमान है। बारह हज़ार चार सौ साठ वाली भर्ती में से ग्यारह हज़ार आठ सौ सात पदों पर अध्यापक नियुक्त हो चुके हैं।
इस पे अध्यापक नियुक्त हो चुके हैं, एक भर्ती वो चल रही। इन्होंने बताया कि समय समय पर भर्ती की जाती है। इन्होंने ये नहीं बोला कि पचासी हज़ार जो खाली पद है उनके सापेक्ष हम भर्ती करेंगे, इन्होंने ये बोला कि समय समय पर भर्ती की जाती है। तो आगे इन्होंने बोला है यदि नहीं करेंगे भर्ती तो क्यों नहीं करेंगे। इन्होंने ये भी पूछा कि भर्ती अगर नहीं करेंगे, प्रश्न क्या है, यदि नहीं करेंगे भर्ती तो क्यों का उत्तर इन्होंने दिया उपरोक्तानुसार, उपरोक्त के अनुसार ये भर्ती नहीं करेंगे। इन्होंने यहाँ पे गोलमोल जवाब दिया है, ये साफ साफ यहाँ पे नहीं लिखा कि ठीक है हम भर्ती नहीं करेंगे, लेकिन इनके कहने का आशय यही है। इन्होंने यहाँ पे कहा है उपरोक्तानुसार, यदि नहीं तो क्यों। इसका जवाब ही देना चाहिए था, हाँ लिख देते भर्ती होगी, लेकिन उन्होंने लिख दिया उपरोक्तानुसार, यानी कि हमारा छात्र शिक्षक रेशियो कंप्लीट है। इनके हिसाब से हमारा छात्र शिक्षक रेशियो कंप्लीट है, भर्ती नहीं होगी। देखिए अगर इसको दूसरे एंगल से देखा जाए तो यहाँ पे निराश छात्र तो ज़रूर है, लेकिन इस निराशा में भी एक आशा है। आशा ये है कि चार लाख सत्तर हज़ार परमानेंट शिक्षकों की भर्ती है। ये जो शिक्षा मित्र एक लाख तैंतालीस हज़ार चार सौ पचास है, ये शिक्षक शिक्षा शिक्षण का कार्य कर जरूर रहे हैं, लेकिन आप इस रेशियो को मेंटेन करने के लिए इस तरह से नहीं कर सकते। परमानेंट शिक्षक ही आपको चाहिए होंगे। पचासी हज़ार की यहाँ पे कमी है, पचासी हज़ार एक सौ बावन पदों की कमी है, तो ये पद सरकार को भरने चाहिए। इसीलिए सरकार ने यहाँ पे गोल मोल जवाब दिया है इस प्रश्न का। बाकी दोनों प्रश्नों का बहुत ही सटीक और ऐसा जवाब दिया जिसका विश्लेषण किया जा सके, लेकिन यहाँ पे इन्होंने थोड़ा सा होशियारी दिखा दी है, गोलमोल जवाब दे दिया कि दोनों तरफ ये जा सकते हैं, नहीं भी कर सकते हैं, कर भी सकते हैं। इसलिए छात्रों को उम्मीद नहीं हारनी चाहिए। टीईटी पास किए हैं तो भर्ती आएगी। अब जो छात्र टीईटी पास किए हैं वो क्या करेंगे, उनके लिए हम ये बताना चाहते हैं कि आप टीईटी खाली यूपी टीईटी के भरोसे मत बैठिए। बिहार में एस टेट होता है, एस टी ई टी होता है, हरियाणा में एच टी ई टी होता है। तो अगर आप इस तरह की अन्य स्टेट की टीईटी या फिर सी टी ई टी पास कर लेंगे तो आप अन्य राज्यों में प्राथमिक शिक्षक भी बन सकते हैं, एन वी एस में बन सकते हैं, के वी एस में बन सकते हैं, कहीं पर भी प्राथमिक शिक्षक बन सकते हैं। उत्तर प्रदेश सरकार की उम्मीद में केवल मत बैठे रहें। तो दोस्तों ये हो गई आज की वीडियो, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।